मॉर्निंग, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। की हाल चाल है भाई लोग? मैं आपका दोस्त, आपका भाई sujit kumar, अपने इस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, jssc परीक्षाओं का फिर से आपका स्वागत है। आज हम लोग हिंदी व्याकरण के अगले टॉपिक के बारे में पढ़ेंगे, यानी कि हमारा जो अगला टॉपिक है वो है tense, यानी कि काल। ठीक है, ये जो वीडियो होगा ये हिंदी व्याकरण सीरीज के बीसवें नंबर का वीडियो होगा। ठीक है, आज हम लोग इस वीडियो में काल के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए काल से संबंधित सारी जानकारी को हासिल कर लेते हैं। ठीक है, तो देखिए काल क्या होता है। तो देखिए क्या है कि क्रिया या कार्य के होने का समय का बोध कराता है, उसे क्या बोला जाता है? काल बोला जाता है। या यह क्रिया का पूर्ण या अपूर्ण होने का बोध कराता है। ठीक है, काल जो होता है वो क्या करता है? क्रिया या कार्य के होने का समय को बोध कराएगा, या वह काम अभी पूरा हुआ है या पूरा नहीं हुआ है उसके बारे में बताएगा। ठीक है, काल का अर्थ ही होता है कि समय। ठीक है, काल का अर्थ क्या होता है कि समय होता है। ठीक है, जैसे अगर उदाहरण के तौर पर हम लोग लें कि कार्य पूरा हुआ है या अभी अधूरा है, तो देखिए उदाहरण में क्या लेते हैं कि मैं कल प्रतिशत पढ़ा चुका हूं। ठीक है, मैं कल क्या करूं, प्रतिशत पढ़ा चुका हूं, तो ये जो कार्य हो गया है वो पूरा हो चुका है, तो ये क्या है, पूर्ण कार्य है। उसी प्रकार मैं अभी व्याकरण पढ़ा रहा हूं, यानी कि ये जो काम है अभी चल रहा है, यानी कि ये क्या है, अधूरा है, अपूर्ण है। ठीक है, तो काल क्या करता है, क्रिया या कार्य के होने का समय का बोध कराता है, या यह क्रिया का पूर्ण या अपूर्ण होने का बोध कराता है, उसे काल बोला जाता है। ठीक है, अब देखिए काल के जो होते हैं, काल के तीन भेद होते हैं। ठीक है, तो काल के भेद है वर्तमान काल, भूतकाल और भविष्यत काल। ठीक है, प्रेजेंट tense, पास्ट tense और फ्यूचर tense. ठीक है, तो हम लोग एक एक करके उन सब के बारे में जानेंगे। तो जो पहला है वर्तमान काल। ठीक है, देखिए वर्तमान काल जो है क्रिया का वह रूप जिससे कार्य को वर्तमान में होने का बोध हो, ठीक है, उसे हम वर्तमान काल कहते हैं। मतलब वैसा काम जो वर्तमान में हो रहा हो, ठीक है, होता हो, ठीक है, तो उसको बोलेंगे कि वर्तमान काल है। इसका उदाहरण है वह पढ़ता है, ठीक है, राकेश लिखता है। मतलब प्रेजेंट tense में क्या रहेगा, जाता हूं, जा रहा है, जा चुका हूं, सुबह जा रहा हूं। ठीक है, यानी कि क्रिया के साथ ये सब वर्ड लगे रहे रहेंगे। ठीक है, तो ये सब वर्तमान काल से रिलेटेड होंगे। अब देखिए वर्तमान काल के भी पांच भेद होते हैं।
ठीक है, वर्तमान काल के पांच भेद होते हैं। पहला है सामान्य वर्तमान काल। ठीक है, मतलब वर्तमान काल की क्रिया का सामान्य रूप से होना पाया जाए उसे सामान्य वर्तमान काल कहते हैं। ठीक है, मतलब इसका मतलब क्या हो गया कि वर्तमान काल की क्रिया जो भी होना पाया जा रहा है, ठीक है, उसको बोलेंगे कि सामान्य वर्तमान काल। जैसे राम पढ़ता है, ठीक है, सीता नाचती है, आप पढ़ते हो, ठीक है, ये सब क्या है, सामान्य वर्तमान काल है। दूसरा इसका प्रकार आ जाता है कि तात्कालिक या अपूर्ण वर्तमान काल, मतलब वर्तमान काल की क्रिया या कार्य अभी चालू है उसे अपूर्ण वर्तमान काल कहते हैं। जैसे कि मैं पढ़ा रहा हूँ तो पढ़ाने का काम क्या है, अभी चालू है, पूरा नहीं हुआ है, तो इसीलिए इसको बोलते हैं अपूर्ण वर्तमान काल। ठीक है, या तात्कालिक वर्तमान काल। तो मैं पढ़ा रहा हूँ यानी कभी यह काम पूरा नहीं हुआ है। आप लिख रहे हो, ठीक है, ये भी क्या है, अभी काम जारी है। सीता नाच रही है या राधा गा रही है इत्यादि, ये सब क्या है कि काम अभी जारी है। ठीक है, तो इसको बोलेंगे अपूर्ण वर्तमान काल। ठीक है, चलिए हम लोग आगे देख लेते हैं। आगे है तीसरा कि पूर्ण वर्तमान काल ना, वर्तमान काल की क्रिया का पूर्ण होने का बोध हो तो पूर्ण वर्तमान काल उसे कहते हैं। ठीक है, जैसे कि सीता ने पुस्तक पढ़ी है, मतलब ये काम जो है वो पूरा हो चुका है ना, वह आया है मतलब वो आ चुका है। ठीक है, यह काम पूरा हो चुका है। मैं लिख चुका हूँ, देखिए मैं पहले से ही लिख चुका हूँ तो ये काम क्या है, पूरा हो चुका है। आप पढ़ चुके हो इत्यादि। ठीक है, ये सब क्या है, तो पूर्ण वर्तमान काल है, ये पूरा ये सब हो चुका है। ठीक है, चौथा है कि संदिग्ध वर्तमान काल ना, वर्तमान काल की क्रिया के होने में संदेह पाया जाए उसे संदिग्ध वर्तमान काल कहते हैं। जैसे कि रमेश आता होगा, दुर्गा गाती होगी, ठीक है, राम आता होगा इत्यादि। ये सब क्या है कि इसमें अभी संदेह है, ठीक है, कि आ रहा होगा, आता होगा। आगे है कि पांचवा संभाव्य या संभावित वर्तमान काल, इसमें हम लोग आशा करते हैं कि वह ऐसा काम कर रहा होगा। ठीक है, जैसे उसने खाया हो, वह लौट, उसने खाया होगा, ठीक है, या वह लौट आया हो, उसने खाया हो या वह लौट आया हो, तो क्या कर रहे हैं, आशा कर रहे हैं, अंदाज लगा रहे हैं कि उसने खाया हो या वह लौट आया हो इत्यादि। ठीक है, आगे है भूतकाल के बारे में। ठीक है, तो अब हम लोग भूतकाल के बारे में जान लेते हैं। तो भूतकाल, भूतकाल का अर्थ होता है कि बीता हुआ समय। कौन सा समय, तो बीता हुआ समय। ठीक है, या क्रिया के जिस रूप से बीते हुए समय का ज्ञान हो उसे भूतकाल कहते हैं। ठीक है, मतलब बीता हुआ समय रहेगा तो भूतकाल से संबंधित रहेगा। उदाहरण के तौर पर देखें, वह गया, ठीक है, वह चला गया मतलब चल गया वो। आगे, मैंने आपको पढ़ाया, तो क्या है, पढ़ाया यानी कि ये बात बीत गया।
तो ये सब क्या है, भूतकाल के उदाहरण है। अब आगे है कि भूतकाल के छह भेद होते हैं, ठीक है, एक एक करके हम लोग जान लेते हैं। तो पहला है सामान्य भूतकाल, मतलब सामान्यतः काम के बीते हुए समय में होना पाया जाए, ठीक है, मतलब जिस काम के काम को बीते हुए समय में होना पाया जाए इसको बोलेंगे सामान्य भूतकाल। जैसे वह आया, ठीक है, ये बीत गया काम, वह आ गया है। राम स्कूल गया, ये भी काम बीत गया है, स्कूल जा चुका है। आगे है गाड़ी चल गई, ठीक है, ये भी बीत गया, गाड़ी चल गया। आगे है नेहा टहलने गई, कहाँ गई तो टहलने, तो नेहा टहलने चल गई। आगे है मोहन उसे मारा, मोहन क्या कर दिया, उसे मारा, इत्यादि। ये सब काम क्या है, हो चुका है, ठीक है। अब हम लोग दूसरे भूतकाल के भेद को जानेंगे। दूसरा है आसन या निकट भूतकाल, ठीक है। देखिए, कार्य भूतकाल में आरंभ होकर अभी अभी समाप्त हुआ हो, ठीक है, मतलब ऐसा कार्य जो भूतकाल में आरंभ हो चुका था लेकिन अभी अभी समाप्त हुआ, इसको बोलेंगे निकट भूतकाल या आसन भूतकाल। जैसे सिपाही ने चोर को पकड़ लिया, मैंने चोर को वो सब अगड़ी से दौड़ा रहे थे लेकिन अभी अभी पकड़ लिया, ठीक है, मतलब वो जो काम हो गया अभी समाप्त हो गया, इसको बोलेंगे आसन या निकट भूतकाल। आगे है मैंने आम खाया, मतलब आम खा रहे थे लेकिन अभी समाप्त हो गया, इत्यादि। क्या है ये सब, आसन या निकट भूतकाल। आगे है पूर्ण भूतकाल, तो कार्य भूतकाल में ही पूरा हो गया हो, मतलब पहले ही स्टार्ट हुआ पहले ही खत्म हो गया, तो उसको बोलेंगे पूर्ण भूतकाल। जैसे मैंने पत्र लिखा था, तो मैंने क्या किया था, तो पत्र लिखा था, पहले ही लिखना चालू किए थे और लिख लिए थे। आगे है राधा ने गीत गाया था, तो राधा क्या की थी, गीत गाई थी, तो ये काम हो चुका है। आगे है चौथा नंबर का कि अपूर्ण भूतकाल, ठीक है, मतलब क्रिया के जिस रूप से भूतकाल में काम होने का ज्ञान हो किंतु उसकी पूर्णता का पता न चले, ठीक है। एक बार फिर से कि क्रिया के जिस रूप से भूतकाल में काम होने का ज्ञान हो लेकिन वो काम पूरा हुआ है या नहीं हुआ है उसका पता नहीं है, तो बोलेंगे वह अपूर्ण भूतकाल होता है, ठीक है। जैसे कि बच्चे खेल रहे थे, अब बच्चे अभी भी खेल रहे हैं कि क्या कर रहे हैं वो भी पता नहीं है, लेकिन बच्चे खेल रहे थे, ठीक है, मतलब पहले से काम ये जारी था, अभी हो रहा है कि नहीं और ये पूरा हुआ है कि नहीं पता नहीं है, तो ये सब क्या है, अपूर्ण भूतकाल है। जैसे राम नाच रहा था, तो राम पहले से नाच रहा था, अभी रुका है कि नहीं पता नहीं है, माने उसका काम पूरा हुआ है कि नहीं पता है, ठीक है, जिसको बोलेंगे अपूर्ण भूतकाल। उसी प्रकार पांचवा है कि संदिग्ध भूतकाल, ठीक है, जब क्रिया के भूतकाल में होने पर संदेह किया जाए उसे संदिग्ध भूतकाल कहते हैं। मतलब वो काम पहले हुआ है लेकिन उस पर संदेह हो रहा है, ठीक है। जैसे मुकेश ने पत्र लिखा होगा, ठीक है, संदेह कर रहे हैं कि लिखा है कि नहीं लिखा है, लिखा होगा, ठीक है, तो मुकेश ने पत्र लिखा होगा, तो क्या है अभी भी उस पर संदेह है, ठीक है। आगे है तुम चली गई होगी, तो यहाँ पास भी संदेह है कि तुम गई होगी कि नहीं गई होगी, तुम चली गई होगी, संदेह हो रहा है, तो ये क्या है, संदिग्ध भूतकाल।
वह गाया होगा या बस छूट गई होगी, ये सब संदेहजनक है इत्यादि। तो ये सब क्या है, भूत, संदिग्ध भूतकाल। आगे है छठा नंबर का कि हेतु हेतु मद भूतकाल। जैसे कि हेतु का अर्थ होता है कि कारण या शर्त होता है। जैसे कि काल की क्रिया के होने में कोई शर्त पाया जाए, ठीक है, तो इसको बोलेंगे हेतु हेतु मद भूतकाल। जैसे यदि मैं आता तो वह जाता, तो यहाँ पर शर्त क्या है कि मैं आता तो वह जाता, ठीक है, यहाँ पास कारण है। यदि मैं परिश्रम करता तो सफल होता, यानी कि मैं यदि परिश्रम करता तो इसका कारण होता कि सफल मैं हो जाता, ठीक है। यदि वर्षा होती तो फसल अच्छा होता, तो यहाँ पास क्या है, एक शर्त है कि अगर वर्षा होता तो फसल भी अच्छा होता, ठीक है। अब हम लोग आगे भविष्य काल के बारे में पढ़ेंगे। तीसरा है भविष्यत काल। जो आने वाले समय का ज्ञान कराए उसे भविष्यत काल कहते हैं, ठीक है। मतलब जो आने वाला समय के बारे में बताए, उसका ज्ञान कराए तो उसको भविष्यत काल कहेंगे। जैसे वह लिखेगा, माने भविष्य में क्या करेगा, वो लिखेगा। रोहिणी नाचेगी, रोहिणी क्या करेगी, नाचेगी, ठीक है। आज मात्र हर एक टॉपिक के बारे में जानकारी के लिए वीडियो बनाया गया है, कल इसका क्वेश्चन आंसर सीरीज आएगा, तो कृपया उस सीरीज को आप पढ़ लें और उसमें वाच्य से भी रिलेटेड प्रश्न रहेगा और काल से भी रिलेटेड प्रश्न रहेगा, ठीक है। आगे है कि भविष्य काल के तीन प्रकार होते हैं। कितने प्रकार होते हैं, तो तीन प्रकार होते हैं। पहला है कि सामान्य भविष्यत काल, ठीक है, मतलब आने वाले समय की क्रिया का सामान्य रूप में होना पाया जाए, ठीक है, मतलब आने वाला समय की क्रिया का समान रूप से अगर होना पाया जाए तो उसको बोलेंगे कि सामान्य भविष्यत काल। उदाहरण के तौर पर यदि बात करेंगे तो राम पत्र लिखेगा, तो ऐसा भविष्य में सोचा जा रहा है कि राम पत्र लिखेगा, ठीक है, या राधिका नाचेगी, ठीक है, इत्यादि। ये सब क्या है कि सामान्य रूप से होना पाया जाए भविष्य में। दूसरा है संभाव्य भविष्यत काल, ठीक है, भविष्यत काल की जिस क्रिया में संभावना पाया जाए उसे संभाव्य भविष्यत काल कहते हैं। जैसे कि शायद चोर पकड़ा जाए, ठीक है ना, यहाँ पास क्या कर रहे हैं, यहाँ पास उसका संभावना लगा रहे हैं कि शायद चोर पकड़ा जाता, ठीक है, शायद चोर पकड़ा जाए। दूसरा है कि शायद आज वर्षा हो, तो यहाँ पास भी संभावना लगा रहे हैं कि आज वर्षा शायद हो, ठीक है। आगे है कि तीसरा हेतु हेतु मद भविष्यत काल, मतलब क्रिया के जिस रूप से यह जाना जाए कि भविष्य काल की क्रिया का होना किसी दूसरी क्रिया के होने पर आधारित है। मतलब कि एक काम तभी होगा जब एक काम हो चुका होगा, ठीक है, या होगा। जैसे कि यदि तुम आओगे तो मैं चलूंगा, यहाँ पर क्या है कि एक वो काम हो रहा है तब दूसरा काम स्टार्ट होगा, मतलब यदि तुम आओगे तो मैं चला जाऊंगा, वह आएगा तो मैं जाऊंगा। तो ये पास क्या है, ये सब हेतु हेतु मत भविष्य काल का उदाहरण है, ठीक है। आज का यह वीडियो मात्र टॉपिक वाइज जानकारी के लिए था। कल tense का काल का क्वेश्चन आंसर सेट सीरीज आरंभ होगा, तो कृपया कल भी इसे क्वेश्चन आंसर सीरीज को आप लिख लेंगे, क्योंकि jssc अब बार बार नोटिफिकेशन निकाल रही है, तो हो सकता है कि झारखंड पुलिस तथा झारखंड एक्साइज और झारखंड स्पेशल ब्रांच का पुलिस का जल्द से जल्द वैकेंसी आ जाए। और आज jssc के फी में आ, आ, भुगतान में क्या किया गया है, संशोधन किया गया है। जैसे पहले क्या किया जाता था कि जनरल का एक हज़ार फी होता था, ठीक है, तो अब इसे हटा करके सौ रुपया फी कर दिया गया है। और एस सी एस टी का फी को क्या किया गया है, वो सौ रुपया से घटा करके पचास रुपया कर दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पास जो ओबीसी और जनरल के स्टूडेंट के लिए काफ़ी राहत है। तो आशा है कि अब jssc के द्वारा अन्य वैकेंसी जल्द से जल्द लाया जाएगा। कल क्या किया गया था कि jssc सीजीएल का वैकेंसी आया था, उससे पहले सहायक वैज्ञानिक का वैकेंसी आया था। तो हो सकता है कि अब आने वाले समय में झारखंड पुलिस तथा उससे रिलेटेड अन्य वैकेंसी जल्द से जल्द आएगा। तो कृपया आप अभी से ही लगातार मेहनत करना आरंभ कर दें, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।